NCERT review की श्रृंखला में आप सभी लोगों का स्वागत है। गाइस, पिछले दिनों हमने कक्षा आठ की इतिहास विषय की एनसीईआरटी को सफलतापूर्वक समाप्त कर लिया था और उसके प्रश्नों का अभ्यास भी कर लिया था। आज के दिन से ही हमने कक्षा ग्यारह की भूगोल विषय की एनसीईआरटी को स्टार्ट किया है और वहीं आज से ही हम कक्षा नौ की इतिहास विषय की एनसीईआरटी को स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि कक्षा दस तक की एनसीईआरटी और कक्षा आठ तक की एनसीईआरटी को चैप्टर वाइज तरीके से हमने कंप्लीट कर लिया है। सारे वीडियोज़ प्लेलिस्ट में कक्षा के एतबार से अवेलेबल हैं, आप जा करके उन सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। गाइज, कक्षा नौ का जो हमारा इतिहास विषय का एनसीईआरटी है, जिसका टाइटल होता है भारत और समकालीन विश्व प्रथम, this is the most important NCERT, जो सबसे ज़्यादा इतिहास विषय के लिए इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी है वो है। अगर ऑप्शनल सब्जेक्ट में आपका इतिहास विषय है तो ये एनसीईआरटी आपको पढ़नी ही पड़ेगी। और अगर आपको दुनिया के इतिहास को जानना है, यानी कि अगर आपको वर्ल्ड के हिस्ट्री को जानना है, तो भी आपको कक्षा नौ की जो ये एनसीईआरटी है इसको पढ़ना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी है। सबसे पहले मैं आज आपको इसका कंटेंट दिखा देता हूँ कि इसका कंटेंट क्या है, इस पूरी पुस्तक में क्या कुछ है जो आपको पढ़ने को मिलने वाला है। तो ये है गाइज कक्षा नौ की जो इतिहास विषय की एनसीईआरटी है उसका जो कंटेंट। पहले हम सबसे पहले इसमें आमुख के अंतर्गत पढ़ेंगे इतिहास और बदलती दुनिया, इससे ही हमें बहुत कुछ जानने को मिलेगा, खासतौर से मेंस आंसर राइटिंग के लिए, प्रीलिम के लिए भी काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। फिर खंड एक में और खंड दो में इसको बांटा गया है। खंड एक के अंतर्गत हम पढ़ेंगे घटनाएं और प्रक्रियाएं, जिसमें हमको मुख्य रूप से फ्रांसीसी क्रांति, जो हमको मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यूरोप में समाजवादी और रूसी क्रांति मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, नाज़ीवाद और हिटलर का उदय, ये तीन चीज़ें हैं जो हमको पढ़ने को मिलेंगी। फ्रांसीसी क्रांति पढ़ेंगे हम, यूरोप में समाजवाद पढ़ेंगे और रूसी क्रांति के बारे में पढ़ेंगे, साथ ही साथ हम नाज़ीवाद और हिटलर के उदय के बारे में पढ़ेंगे। खंड दो के अंतर्गत हम जीविका, अर्थव्यवस्था और समाज पढ़ेंगे, जहां पर हम वन्य समाज और फिर उपनिवेशवाद के बारे में पढ़ेंगे। उपनिवेशवाद हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और उसके बाद में सेकेंडली हम पढ़ेंगे यहाँ पे आधुनिक विश्व में चरवाहे, ये चीज़ जो है ये हम पढ़ेंगे, ये दुनिया में कैसे माइग्रेशन हुआ इसके बारे में विशेष तौर से हमें यहाँ जानने को मिलेगा। तो ये कुल मिलाकर के इसकी कंटेंट लिस्ट है, जहाँ पर घटनाएं और प्रक्रियाएं और दूसरी तरफ हमको जीविका और अर्थव्यवस्था समाज के बारे में पढ़ने को मिलेगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है ये हमारे लिए, इसका एक भी लेक्चर मिस नहीं करना है, पूरा का पूरा अटेंड करना है। इसके क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस कर लेंगे और जो इसके एक्सप्लेनेशंस होंगे और व्याख्याएं होंगी, क्रॉस क्वेश्चंस होंगे, उनको लाइव क्लासेस में हम सॉल्व करते रहेंगे। तो गाइस ये पूरा का पूरा कक्षा नौ का आपका इतिहास विषय के एनसीईआरटी का कंटेंट लिस्ट है।